Hello everyone, welcome to Maa Beti Rasoda. सर्दियाँ आ चुकी है, सर्दियों में मेथी के लड्डू बनाकर ज़रूर खाने चाहिए। इससे बहुत ही हेल्दी और पॉजिटिव वाइब्स आती है। हमने यहाँ डेढ़ सौ ग्राम मेथी ली है वज़न के अनुसार। कप की मेज़रमेंट से हमने यहाँ एक कप मेथी ली है। मिक्सर जार में हम ऐड करेंगे हमारी दाना मेथी को और हम इसको दरदरा पीस करके तैयार करेंगे। दरदरा मेथी हमारी पीस करके तैयार है। अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बॉल, ट्रांसफ़र करेंगे हमारी मेथी पाउडर को और इसमें हम दूध डालकर अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। हमें यहाँ मेथी भीगे इतना दूध यूज़ करना है। हमने यहाँ एक कप दूध का यूज़ किया है। साथ ही में तीन से चार चम्मच हमने इसमें देसी घी डाला है और मेथी को हम भिगा करके छोड़ देंगे। मेथी को इस तरह से भिगा के छोड़ने से इसका कड़वापन कम होता है। हम इसको ओवरनाइट के लिए भिगो करके छोड़ देंगे और देखिए सुबह हो चुकी है, हमारी मेथी अच्छी तरह से भीग करके तैयार है। इस तरह से हम मेथी को मिक्स करेंगे और इसको हम खोल लेंगे, रखेंगे इसको साइड पे। हमने यहाँ ली है 300 ग्राम खांड, 300 ग्राम गेहूं का आटा, साथ ही में मेथी, कुछ ड्राई फ्रूट्स और काली मिर्च और गोला। देसी घी हमने यहाँ गाय का लिया है। और अब हम मेथी को इस तरह से हाथ से भुरभुरा देंगे, यानी कि जो इसकी लम्स बने हैं उसको डैमेज करेंगे। गैस पे रखेंगे एक मोटे तले की कढ़ाई, उसमें हम ऐड करेंगे 300 ग्राम घी। हमने जितना आटा खांड लिया है उतना ही हम यहाँ घी लेंगे। घी को अच्छी तरह गर्म करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा गेहूं का आटा। इस लड्डू को खाने से घुटने का दर्द, कमर दर्द ठीक होता है और पूरे साल भर आप हेल्दी फील करते हैं। इस तरह से मेथी के लड्डू बना कर के खाए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। लगातार हम इसको चलाते रहेंगे। जैसे हम हलवा सेकते हैं उसी तरह से आटे को हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। लगातार हम इसको चलाते हुए आप भी मेथी के लड्डू बना के खाएं। तीस साल से बड़ों को हम मेथी के लड्डू खिलाएंगे, बहुत ही हेल्दी रहते हैं और इसकी तासीर बहुत ही गर्म होती है, तो इसको ज़्यादा सर्दी में बना करके खाया जाता है, नॉर्मल ठंड में नहीं। देखिए आटा हमारा ऑलमोस्ट सिक करके तैयार है, फ्लफ़ी फ्लफ़ी हमारा आटा हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स को हमने काट लिया है। आटे को हम मीडियम हाई फ्लेम पे ही सेकेंगे। ड्राई फ्रूट्स हम डाल देंगे ताकि ड्राई फ्रूट्स भी हल्के से फ्राई हो जाए, आटे के साथ ही सिक करके तैयार हो, इनमें भी क्रिस्पनेस बन जाए। लगातार चलाएंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मेथी। मेथी हम आटे को ठंडा करके ऐड करेंगे। मेथी को हमने छान लिया है ताकि सारे लम्स निकल जाए। आटा हमारा ऑलमोस्ट ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी छान कर तैयार की हुई मेथी। मेथी के लड्डू इस तरह से बनाएँगे, महीने भर आपके लड्डू चलेंगे। और मैं तो यही सजेस्ट करती हूँ, लड्डू थोड़े थोड़े बनाएँ मेथी के ताकि ख़राब ना हो और टेस्ट बरकरार रहे।
साथ ही में ऐड कर देंगे हमारी खांड। हमने यहाँ देसी खांड ली है जिसको बुरा भी बोलते हैं। आप यहाँ चीनी भी पीस कर ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास खांड ना हो तो। खांड बेस्ट ऑप्शन है, अच्छी तरह से मिक्स करें और इस तरह से लड्डू आप बनाएँ। और ये यहाँ ज़रूरी टिप है कि मिक्सचर को ठंडा करने के बाद ही इसमें खांड और मेथी मिलाएँ ताकि मेथी का कड़वापन फिर से ना आए। घी और दूध हमने जब डाल के रखा था तब हमारी मेथी का कड़वापन ख़त्म हो गया था। ओवरनाइट के लिए हम उसको इसीलिए रखते हैं। इस तरह से देखिए सारे मिक्सचर को मिक्स करके हम लड्डू बना लेंगे। लड्डू आप अपनी पसंद के अनुसार किसी भी साइज के बना करके तैयार कर सकते हैं। हम यहाँ मीडियम साइज़ के लड्डू बना रहे हैं। इतने मिक्सचर में हमारे बारह या तेरह लड्डू बन करके तैयार होंगे। बहुत ही टेस्टी लड्डू बनते हैं। इन्हें लड्डू को आप बना करके एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। हमारे चैनल पे आप मूंग के लड्डू, गोंद के लड्डू, ग्वारपाठा के लड्डू, मेथी के लड्डू और भी बहुत तरह के लड्डू की रेसिपीज़ देख सकते हैं। हमने यहाँ गुड़ मूंगफली के लड्डू भी बनाए हैं। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट।